गाइस, नमस्ते, जय हिंद, जय माता दी और जय भारत। आज हम बात करेंगे फिफ्थ मई की एनर्जी की और सिक्स्थ मई की एनर्जी की। मैं फिफ्थ और सिक्स्थ की वीडियो एक साथ बना रही हूँ, क्यों अभी नहीं पता मुझे, लेकिन जब बना रही हूँ तभी पता चलता है। तो फिफ्थ मई और सिक्स्थ मई की एनर्जी जो है वो किस तरह की रहने वाली है। आ, पहले हम ओवरऑल कार्ड्स निकालेंगे दोनों दिन के लिए और फिर एक एक दिन का फिफ्थ का और सिक्स्थ का कार्ड जो है वो अलग अलग निकालेंगे। तो पहले हम आ, दोनों फिफ्थ और सिक्स्थ की जो ओवरऑल एनर्जी है उसको देखते हैं। फिफ्थ और मई, फिफ्थ मई और सिक्स्थ मई की ओवरऑल एनर्जी जो है वो किस तरह की रहने वाली है, क्या होने वाला है, क्या हमें पता होना चाहिए। और ये दो कार्ड एक साथ आना चाहते हैं तो इनको ले लेते हैं। फिफ्थ और सिक्स्थ मई की overall energy. Okay, so let's see क्या होने वाला है फिफ्थ और सिक्स्थ मई की ओवरऑल। दो दो कार्ड्स एक एक साइड से आ रहे हैं और यहाँ पे I think I will just pull out one more card और ये मुझे here, wow beautiful. So fifth और सिक्स्थ ऑफ मई की एनर्जी, फिफ्थ और सिक्स्थ ऑफ मई की एनर्जी जो है वो इस तरह की। मैं हाथ आपको मेरे ज़्यादा नहीं दिखेंगे, मैंने थोड़ा सा सेटअप वो किया है ताकि कार्ड्स आ जाएं, तो मैं हाथ आगे नहीं रख पाऊंगी ज़्यादा, स्टिच स्टिचेस पे स्ट्रेस स्ट्रेच पड़ रहा है। सो ओके, सो फिफ्थ और सिक्स्थ की जो एनर्जी है वो इस तरह की एनर्जी है जहाँ पे कोई टास्क जो है वो कंप्लीशन की तरफ जा रहा है, जहाँ पे आप किसी और के साथ मिलकर किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं या किसी प्रोजेक्ट की कंप्लीशन पे काम कर रहे हैं या किसी भी चीज़ को, किसी भी टास्क को कंप्लीट करने पे काम कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये तीन लोग हैं और आप देखेंगे तो तीन लोग हैं, तीनों मिलकर कुछ क्रिएट कर रहे हैं। और एक्चुअली इस कार्ड को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये एक पर्सन जो है यहाँ से ये धागा जो है उससे बुनाई कर रही है, दूसरे पर्सन जो है यहाँ पे चेक कर रही है और तीसरे पर्सन ने ये पकड़ा हुआ है ऊपर से और ऊपर से वो देख रहा है कि डिज़ाइन परफेक्ट बन रहा है कि नहीं। और यहाँ पे एक धागा जो है वो नीचे का एक धागा, एक्स्ट्रा धागा जो है वो यहाँ पे पड़ा हुआ है और ये तीन मिलकर एक एक तरह से कुछ क्रिएट कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है जैसे दो तरह से इस चीज़ को हम देख सकते हैं। एक किसी तरह की क्रिएशन की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है जहाँ पे आ, कोई क्रिएशन, कोई प्रोजेक्ट, कोई काम जो है वो आप पूरा कर रहे हो। और मुझे इसमें ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि इस प्रोजेक्ट में बैकग्राउंड पे कोई काम कर रहा होगा, आ, उसको प्रोजेक्ट करने वाला या सामने दिखाने वाला कोई और होगा। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ग्रीन वाला धागा जो है वो यहाँ पे इसकी शर्ट के पीछे से आ रहा है, रेड वाला धागा यहाँ से आ रहा है और जो वाइट है वो नीचे पड़ा हुआ है। और ये जो पर्सन है ये एक्चुअली इसको देख रही है, ऑब्जर्व कर रही है। सो यहाँ पे बैकग्राउंड वर्क जो है वो मुझे दिखाई दे रहा है जिसका डायरेक्ट कनेक्शन है विद the presenter. तो कोई ऐसी चीज़ आपके सामने आ सकती है या आपको कोई ऐसी चीज़ प्रेजेंट करनी पड़ सकती है जिसका डायरेक्ट कनेक्शन होगा आपसे, लेकिन बैकग्राउंड में डेफिनेटली कोई और आपके साथ काम कर रहा होगा। और इस कनेक्शन के बाद um, इस कनेक्शन के बाद मुझे डेफिनेटली किसी तरह का एक स्ट्रॉन्ग पार्टनरशिप जो है वो नज़र आ रहा है। तो ये अगेन कनेक्ट की एनर्जी है, ये कंप्लीशन या टास्क की प्रोजेक्ट की एनर्जी है। तो यहाँ पे मुझे एक कंप्लीशन की एनर्जी या एक पार्टनरशिप की एनर्जी जो है नज़र आ रही है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो दो हाथ हैं और दोनों हाथों से अलग अलग कलर्स निकल रहे हैं और दोनों बाउल्स में या दोनों कप्स में वो कलर्स जो हैं जा रहे हैं। टू ऑफ कप्स का कार्ड है, टू ऑफ कप्स का कार्ड कनेक्ट करने का, टू ऑफ कप्स का कार्ड एक दूसरे के साथ मिलने का, टू ऑफ कप्स का कार्ड लव का, टू ऑफ कप्स का कार्ड सोल कनेक्शंस का जो है वो कार्ड होता है। और अगर आप ओवरऑल एनर्जी देखेंगे और यहाँ पे अगर आप ये हाथ देखेंगे और अगर आपको इस, इस डेक का लवर्स कार्ड याद है तो आपको समझ में आएगा कि हाथ जो है वो लवर्स कार्ड के दोनों पार्टनर्स का है। और आइडियली अगर आप ये कार्ड्स देखेंगे तो बहुत अच्छा ब्यूटीफुल कनेक्टिविटी और कनेक्शन जो है ये कार्ड्स दिखा रहे हैं। और um, तीसरा जो कार्ड है वो सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है और सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड एक जर्नी इंडिकेट कर रहा है। ये एक छोटा बच्चा और डॉग जिन्होंने एक जर्नी शुरू की थी छोटे से बाउल से और धीरे धीरे बाउल बड़ा होता गया और जो पर्सन है वो भी बड़ा हो गया और डॉग जो है वो भी बड़ा हो गया और ये अभी भी कनेक्टेड हैं। तो ये एक जर्नी इंडिकेट करता है सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड, पास्ट रिलेशनशिप्स के वापस आने का इंडिकेट करता है, पास्ट रिलेशनशिप से कनेक्ट करने का इंडिकेट करता है। तो ये जो कार्ड है ये डेफिनेटली एक कनेक्शन, एक लॉयल्टी, एक लव जो है वो इंडिकेट कर रहा है। मुझे बहुत कनेक्शन की एनर्जी जो है वो नजर आ रही है फिफ्थ और सिक्स दोनों में, दोनों में ही एक तरह से Nostalgia की एनर्जी, पास्ट मोमेंट्स को रिलीव करने की एनर्जी, पास्ट कनेक्शंस के वापस आने की एनर्जी जो है उस तरह की एनर्जी मुझे नजर आ रही है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे फुल कार्ड है, फुल कार्ड एक नई शुरुआत का कार्ड होता है। और अगर ये फूल देखेंगे आप तो इसके हाथ में एक स्टोन है पर्पल कलर का और वो पर्पल कलर का स्टोन लेकर वो खुद भी इस नए नया जो पोर्टल खुल रहा है उसके अंदर गिरने के लिए तैयार है। उसने एकदम अपने आप को फ्री फ्लो छोड़ दिया है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसकी जो नेक है या चेस्ट है उसके ऊपर धागे या बीड्स जो है उनका एक एक तरह से एक एक डिज़ाइन या एक लूप जो है वो बन रहा है। और डेफिनेटली हार्ट की एनर्जी जो है वो इल्यूमिनेटेड है उसकी और कम्प्लीटली फोकस्ड है, वो कम्प्लीटली let go कर चुकी है नए पोर्टल की तरफ, नई बिगिनिंग की तरफ, and she is ready to fall into this portal. And ये बहुत ब्यूटीफुल पोर्टल है बिकॉज ये पोर्टल जो है फुल फ्लावर आपको यहाँ पे दिखाई देगा। और मुझे ऐसा लगता है that that the energy says that it is time जहाँ पे you let go of your past, you let go what you done, what what has happened. आप पास्ट को क्या हुआ है, कैसे हुआ है उसको छोड़े, अपनी पास्ट की जर्नी को आप दोबारा से देखेंगे एंड then उसके बाद आप कंप्लीटली let go करके एक नई एनर्जी की तरफ जाएंगे, क्योंकि लास्ट का कार्ड जो है that is justice, and justice is this beautiful card of balance. और ये मुझे पास्ट और फ्यूचर के बीच में बैलेंस लग रहा है। और अगर आप यहाँ देखेंगे तो वो स्वोर्ड जो है उसको निकाल रही है कवर से, और यहाँ पे कवर के पास स्वोर्ड में एक एक जो साइड है वेइंग स्केल्स की वो है और एक स्वॉर्ड के इधर है वेइंग स्केल की साइड और ये बीच में से स्वॉर्ड को निकाल रही है। सो समथिंग जो जस्टिस के लिए ज़रूरी है, सब कुछ ऐसा जो जस्टिस को कंप्लीट करने के लिए ज़रूरी है, जो अब तक छुपा हुआ था उसके बाहर आने की एनर्जी जो है वो मुझे दिखाई दे रही है। And then this is a very calm and composed energy और बहुत सारे लोग जो है वो उसके साथ हिलने वाले हैं या शैटर होने वाले हैं या फिर सरप्राइज होने वाले हैं या शॉक होने वाले हैं, लेकिन कुछ छुपा हुआ जो है वो बाहर आने की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है और वो छुपा हुआ जो बाहर आएगा वो जस्टिस के जो दोनों पार्ट हैं, दोनों पाथ हैं, दोनों दोनों साइड्स हैं, उनको बैलेंस करके लाएगा। और यहाँ पे हम देखें तो थ्री प्लस टू फाइव की एनर्जी है, फाइव प्लस सिक्स जो है इलेवन बनता है, बीच में जीरो है और फिर से इलेवन है, तो इलेवन जीरो इलेवन की एनर्जी है which is one one zero one one. Logic gates अगर आपने पढ़े हैं या गूगल करते हो तो उसमें भी आप देख सकते हो ये एनर्जी जो है ये किस तरह का फ्लो बताती है। बट अदरवाइज अगर आप देखोगे तो मुझे ये फ्लो जो है वो उस तरह का लग रहा है जहाँ पे पास्ट का Nostalgia जो है, पास्ट की एनर्जी, पास्ट के relationships, पास्ट के कनेक्शंस, पास्ट के कॉन्टैक्ट्स, पास्ट की कंप्लीशंस, पास्ट की चीज़ें जो है वो एक ज़ीरो पॉइंट पे आती हैं जहाँ पे एक नया लीप लिया जाता है, जो भी है वो उसमें डाल दिया जाता है और वहाँ से जो एक्चुअल जस्टिस है, जो एक्चुअल ट्रुथ है, उसकी एनर्जी जो है वो बाहर आती है, जो एक्चुअल चीज़ बाहर निकल के आनी है उसकी एनर्जी बाहर आती है। तो मुझे वो एनर्जी जो है फिफ्थ और सिक्स मई में दिखाई दे रही है। और अगर आप देखेंगे तो another beautiful thing is that three plus two five बनता है जो फिफ्थ में है, सिक्स जो है सिक्स में बनता है और सिक्स और फिफ्थ और सिक्स में दोनों साथ में मिलाएंगे तो इलेवन की ही एनर्जी बनती है। तो maybe that is the reason why इन दोनों दिनों की एनर्जी जो है एक दूसरे के साथ बहुत सिंक में रहने वाली है और दोनों दिनों में से जो मैसेजेस हैं वो बहुत ज़्यादा सिंक में आने वाले हैं और बहुत मेजर चेंजेस जो हैं वो लाने वाले हैं। और आप Nostalgia में रह सकते हो तो अपने आप को थोड़ा सा बैलेंस रखें, क्योंकि पास्ट मेमोरीज, पास्ट चीज़ें, पास्ट के थॉट्स वो सारे रिप्ले हो सकते हैं और कुछ जो है वो एक जर्नी आप अपनी दोबारा से देख सकते हो, तो वो ज़रूर ध्यान रखें। बट एक नई बिगनिंग और एक नई लीप डेफिनेटली है। अब हम बात करते हैं फिफ्थ की एनर्जी की अलग से और सिक्स की एनर्जी की अलग से। मैं एक एक दो दो कार्ड ही पुल करूंगी और ये मैं वीडियोस अलग से भी फिफ्थ और सिक्स की डाल दूंगी। बट अगर हो सके तो एक सेकंड लगाइए, जितनी देर मैं कार्ड्स निकालती हूँ वीडियो को लाइक कर लीजिए और शेयर कर लीजिए, it is really helpful. और देखते हैं फिफ्थ की एनर्जी जो है कैसी रहती सी कि फिफ्थ की एनर्जी जो है किस तरह की रहने वाली है। Fifth of May 2022, guides angels, fifth May 2022, specific to fifth May 2022, and I still feel के दो कार्ड्स आ रहे हैं। यस, मैं आंख बंद करके कार्ड्स निकाल रही थी, दो कार्ड्स फिर से साथ में आए हैं और this is the energy of fifth May 2022। Fifth May 2022, um, ace of cups की एनर्जी आई है और नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है। ब्यूटीफुल एनर्जी, पावरफुल एनर्जी। और यहाँ पे मुझे वो इमोशनल एनर्जी दिखाई दे रही है जहाँ पे पास्ट की रिफ्लेक्शन जो है कोई दिखाई दे रही है, पास्ट की मेमोरीज से किसी तरह का फ्लो आता हुआ दिखाई दे रहा है, आपका हार्ट जो है एलिमिनेट होता हुआ दिखाई दे रहा है, हार्ट की एनर्जीज बहुत हावी होती हुई दिखाई दे रही हैं और एक नई बिगनिंग या एक तरह से अपने हार्ट को बैलेंस करना और उस फ्लो को मैनेज करना जो है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। King of wands, king of wands का कार्ड हम रिलेट भी करते हैं किसी से, और अदरवाइज भी अगर आप किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बोलो तो किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड जो है वो पावर, अथॉरिटी, अपनी एबिलिटी को समझना, अपनी पावर को समझना। और अगर आप यहाँ पे देखें तो पीछे एक लायन है, लायन अटैक करने के मोड में नहीं है, किंग का ही लायन है, वो किंग को जानता है, वो किंग के पीछे खड़ा है और वो किंग के इशारे का वेट कर रहा है। और आ, मैंने फर्स्ट टाइम नोटिस किया कि एक्चुअली जो, अच्छा जी, जो जो ये मशाल है ये एक्चुअली मशाल नहीं है, ये एक लकड़ी है और लकड़ी के ऊपर अगर आप देखोगे तो किंग का क्राउन है। अगर आप देखोगे तो ये मशाल नहीं है, ये लकड़ी है और लकड़ी के ऊपर किंग का क्राउन है जो फ्लेम्स से बना हुआ है, which means that king बनना या रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना आसान नहीं होता है। वो डेफिनेटली उसके साथ बहुत सारी फ्लेम्स जो हैं वो जुड़ी रहती हैं, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जुड़ी रहती है। और ये वॉन्ड जो है ये कम्प्लीटली ग्रीन आपको दिखाई दे रही होगी, लेकिन कई बार जो लोग वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं वो आपको ग्रीन ही दिखाते हैं, वो आपको पॉजिटिव ही दिखाते हैं, लेकिन वो ये नहीं दिखाते हैं कि कितनी सारी आग या रिस्पॉन्सिबिलिटी वो अपने ऊपर लेकर चल रहे हैं। वो स्ट्रेंथ जो है उसको समझ आना है। हार्ट पे अगर आप देखेंगे तो सैलमेंडर है और सैलमेंडर जो है वो स्ट्रेंथ की प्रोटेक्शन की एनर्जी होती है। और यहाँ पे इसके बाजू में मुझे एक टैटू नज़र आ रहा है और ये टैटू जो है this is again a lion, ये एक लायन एनर्जी का ही टैटू है, इसकी जो फोर आर्म पे टैटू है ये अगेन लायन एनर्जी का टैटू है। तो मैं अगर आपके लिए इसको इंटरप्रेट करूँ तो मैं बोलूँगी कि अपने आप को बैलेंस रखिए, अपने इमोशंस को बैलेंस रखिए, अपने पैशन और इमोशन की एनर्जी को डेफिनेटली सिंक में रखिए। पास्ट का आपका जो पैशन है, पास्ट की आपकी जो एनर्जी है, पास्ट की आपकी जो स्ट्रेंथ है, पास्ट के आपके जो टास्क हैं, उसमें से कुछ जो है वो वापस आ सकता है आपकी लाइफ में। उसमें से किसी की एनर्जी बहुत हावी हो सकती है, कोई पर्सन आपके साथ कनेक्ट हो सकता है बहुत स्ट्रांगली, किसी पर्सन से कोई ऐसा मैसेज या कोई ऐसी कम्युनिकेशन आ सकती है जो आपके हार्ट को इन्फ्लुएंस करेगी किसी तरह से। और ओवरऑल एनर्जी जो है वो क्योंकि फाइव है और प्लस वन सिक्स की एनर्जी बनती है, तो सिक्स की एनर्जी जो है वो सेलिब्रेशन की एनर्जी, अगेन this Nostalgia की एनर्जी, और कहीं वो एक तरह से अपने इमोशंस को बैलेंस करने की एनर्जी और लवर्स की एनर्जी जो है, ये कनेक्टिविटी की एनर्जी जो है, कनेक्शन की एनर्जी जो है वो सिक्स की एनर्जी दिखाती है। तो मुझे अगर आप किसी का वेट कर रहे हो तो ये मुझे वेट खत्म होता हुआ दिखाई दे रहा है, जहाँ पे वो किंग ऑफ वॉन्ड्स जो है वो आपके साथ कनेक्ट हो रहा है। और अगर आप किसी का इंतजार नहीं कर रहे हो तो ये आपकी अपनी पावर या अपनी अथॉरिटी हो सकती है। बात करते हैं सिक्स की एनर्जी जो है किस तरह की रहने वाली है, और अगर हो सके तो वीडियो को लाइक करें, सबके साथ शेयर करें। तो बात करते हैं सिक्स की एनर्जी किस तरह की। सी गाइस, सिक्स की energy, six of May 2022, six of May 2022, guides angels, what is going to happen? Okay, sixth of May 2022, let's see what we get. Wow, beautiful, we got another 11 and 5, 7 की एनर्जी बन रही है।
और मैं बोल रही हूँ कि ये जो एनर्जीज है ना मई के मंथ की, ये आगे फ्लो होने वाली है। जो फाइव की एनर्जी है उसमें हमें सिक्स नंबर आया है, जो सिक्स की एनर्जी है उसमें हमें सेवन नंबर आया है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये एक पेज ऑफ पेंटिकल का कार्ड है जो पेंटिकल से अपना हार्ट जो है उसको बैलेंस कर रहा है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक पैर पे वो पेज जो है वो खड़ी है और चारों तरफ बहुत सारी ग्रीनरी, बहुत सारा बैलेंस है। और अगेन सिमिलर एनर्जी यहाँ पे हार्ट ओपन अप हो रहा है और यहाँ पे हार्ट को प्रोटेक्ट किया जा रहा है। तो अपने हार्ट की प्रोटेक्शन जो है, अपने हार्ट एनर्जी को प्रोटेक्ट करना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहने वाला है। तो अपने हार्ट को प्रोटेक्टेड और बैलेंस रखिए, अपने ग्राउंड पे खड़े रहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा। और अगर आप अपने हार्ट को प्रोटेक्टेड रखेंगे, बैलेंस रखेंगे, अपने ग्राउंड पे खड़े रहेंगे तो हायरोफेंट की एनर्जी जो है वो डिवाइन कनेक्ट की एनर्जी होती है। वही पोर्टल जो यहाँ पे वो फूल जंप कर रहा है, वही पोर्टल जो है वो डेफिनेटली आपको एक दूसरी हाइट पे लेके जा रहा है, एक नई बिगनिंग पे लेके जा रहा है, एक नया स्टेयरकेस आपके सामने आ रहा है। आपको ओम यहाँ पे, हम्म, आप, आपको यहाँ पे ओम, ओम भी दिखाई देगा, यहाँ पे आपको फिश का साइन भी दिखाई देगा बाहर से। आपको यहाँ पे ये एक रेकी का साइन, रेकी का साइन भी होता है, यूनिवर्स का साइन भी होता है, स्टार, आपको बहुत सारे साइंस, आईज, बहुत सारे साइंस जो हैं इस कार्ड में दिखाई देंगे। और ये डेफिनेटली इंडिकेट करते हैं that it is the energy जहाँ पे एक नया पोर्टल ओपन अप हो रहा है और एक नई बिगिनिंग जो है वो हो रही है। गाइस पीयू की भी ड्यूटी देनी पड़ती है। <laughs> सो, यहाँ पे देखिए, क्योंकि फिफ्थ में मुझे, सिक्स्थ में मुझे फिफ्थ की एनर्जी नजर आ रही है, laughing over something that is done on the fifth. So fifth में, और फिफ्थ में मुझे एक्चुअली फिफ्थ की एनर्जी है फिफ्थ में ऑलरेडी, क्योंकि किंग जो है नंबर फाइव होता है, तो फिफ्थ में सिक्स की भी एनर्जी है और फाइव की भी एनर्जी है, और यहाँ पे फाइव की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई ऐसा टास्क, कोई ऐसी चीज़ जो फिफ्थ को बिगिन होगी और उसका आ, कुछ हिस्सा, कुछ रिजल्ट, अम, कुछ अ, उसका इफेक्ट या कुछ उसके थ्रू क्या बिगिनिंग होने वाली है, उसकी इंडिकेशन आपको सिक्स्थ को मिलेगी। लेकिन फिफ्थ और सिक्स्थ की एनर्जीज मुझे बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रही हैं। हेल्थ वाइज ध्यान रखना है, पास्ट मेमोरीज वाइज थोड़ा सा स्ट्रांग रहना है, अपनी स्ट्रेंथ के ऊपर भरोसा रखना है, डरना किसी चीज़ से नहीं है, हार्ट को बैलेंस रखना है। और ओवरऑल एनर्जी में मुझे जस्टिस से रिलेटेड कोई एक्शन होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो पास्ट का कोई कॉन्टैक्ट, कोई कॉन्ट्रैक्ट, कोई अग्रीमेंट, कोई डील जो है वो ऐसी सामने आ सकती है जो, जो, जो कहीं मुझे, क्योंकि पॉलिटिक्स भी इन्वॉल्व होता है, कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि पास्ट की कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी डील, कोई ऐसा एक्शन, कोई ऐसी चीज़ जो है वो इमीडिएटली सामने आ सकती है, कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग एक्शन जो है सामने आ सकता है जिसकी वजह से, जिस एक्शन की वजह से जो डिवाइन है या जो अथॉरिटीज़ हैं या जो पावर में है party, they will have the last laugh. So वो उस तरह की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। सो उम्मीद करती हूँ कि फिफ्थ और सिक्स्थ को कुछ बहुत स्ट्रॉन्ग एक्शंस हों और अ, डेफिनेटली वो कुछ बहुत स्ट्रॉन्ग चेंजेस लेके आए, लेकिन सिक्स की एनर्जी जो है एक पाँव पे खड़े रहने की एनर्जी मुझे लग रही है। तो डेफिनेटली सिक्स को आपको काफ़ी at least first half of the day, first half of the day काफ़ी एक्टिविटी से शाम को पाँच बजे तक काफ़ी एक्टिविटी रहने वाली है सिक्स ऑफ मे को। फिफ्थ जो है वो कंपैरेटिवली हो सकता है more of the emotional day, but six is more of the active day, तो उस तरह की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। uh, इसके बाद हम बात करेंगे इंडिया और वर्ल्ड की कि इंडिया और वर्ल्ड के लिए फिफ्थ और सिक्स कैसा रहने वाला है। सो, um, अगर हो सके तो वीडियो को लाइक करें और सबके साथ शेयर करें, और अगर आप कंटिन्यू कर रहे हैं तो इसी में कंटिन्यू कर सकते हैं, कंटिन्यू नहीं कर रहे हैं तो फिर नेक्स्ट वीडियो में आप देख सकते हैं इंडिया और वर्ल्ड की एनर्जीज। गाइस, सो नमस्ते, जय हिंद, जय माता दी और जय भारत। आज हम बात कर अब हम बात करेंगे फिफ्थ और सिक्स्थ ऑफ मे में इंडिया और वर्ल्ड के लिए जो एनर्जीज हैं वो किस तरह की रहने वाली है। ज़्यादा शफल मैं कर नहीं सकती हूँ अभी तो नहीं करूँगी। सो लेट्स सी कि एनर्जीज जो है इंडिया और वर्ल्ड के लिए किस तरह की रहने वाली हैं। बैकग्राउंड में पीयू की आवाज़ आपको आती रहेगी because she is close by. So let's see India के लिए फिफ्थ और सिक्स्थ ऑफ मे की एनर्जीज जो हैं किस तरह की रहने वाली हैं, इंडिया में क्या होने वाला है, हमें क्या पता होना चाहिए और हमारे आसपास हमें क्या देखने को मिलने वाला है फिफ्थ और सिक्स्थ ऑफ मे। वाओ, इंडिया के लिए एनर्जीज बहुत सुपर स्ट्रॉन्ग हैं, बहुत सुपर स्ट्रॉन्ग, क्योंकि अगर यहाँ पे अगर आप देखेंगे थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, जस्टिस की एनर्जी है और मैजिशियन की एनर्जी है। ये triple one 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 three बनता है और यहाँ पे भी थ्री की एनर्जी है, टोटल सिक्स बनता है। एनर्जीज बहुत ब्यूटीफुल है। Something is going to break, और ये जो ब्रेक है ये एक्चुअली बहुत पॉजिटिव होने वाला है, क्योंकि आप अगर आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे तीन है और तीन में यहाँ पे दो और एक हो गया है, तो something is going to break. और वो जो ब्रेक है वो डेफिनेटली बहुत सारे मैजिकल चेंजेस लाने वाला है। उस ब्रेक के कारण कोई नया पोर्टल ओपन अप होने वाला है, उस ब्रेक के कारण कोई नई इन्फॉर्मेशन बाहर आने वाली है, उस ब्रेक के कारण कोई नया मैजिक शुरू होने वाला है और वो ब्रेक जो है वो जस्टिस भी लाएगा। So something is going to break. दूसरा, मुझे इंडिया के लिए ऐसा लग रहा है जैसे इंडिया इज रेडी किसी एक्शन के लिए, just waiting for the ships to come in. कोई बहुत बड़ा एक्शन या कोई बहुत बड़ी चीज़ जो है वो प्लान्ड है इंडिया की ऑलरेडी। और अगर आप देखें तो ये सर्फ बोर्ड के साथ कम्प्लीटली रेडी है, मशाले जल रही हैं, समंदर सामने है, बस सर्फ बोर्ड डालना है और सर्फिंग शुरू करनी है। और वही एनर्जी जो है वो मुझे दिखाई दे रही है कि यहाँ पे इंडिया किसी चीज़ के लिए रेडी है और बिल्कुल एक्शन ओरिएंटेड एनर्जी है। सिग्नल मिल चुका है और उस सिग्नल को लेकर स्टेप लेना है और वो जो स्टेप है वो डेफिनेटली किसी तरह का छुपी हुई चीज़ों को बाहर लेके आएगा और जस्टिस जो है वो डेफिनेटली लेके आएगा और एक तरह से नया बैलेंस जो है वो लेकर आएगा, एक नई बिगनिंग जो है वो लेकर आएगा, एक नई एनर्जी जो है वो लेकर आएगा। और वो जो एनर्जी है वो डेफिनेटली नए पोर्टल को भी ओपन अप कर रही है, नए मैजिक को, नए रिसोर्सेज को, इन्फिनिट अपॉर्चुनिटीज अगर मैं बोलूँ इंडिया के लिए ओपन अप हो रही है फिफ्थ और सिक्स की एनर्जी के बीच में, तो वो गलत नहीं होगा। और अगर आप देखें तो थ्री प्लस टू फाइव और फाइव प्लस वन सिक्स, तो फिफ्थ और सिक्स दोनों की एनर्जी बहुत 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 क्लियर जो है वो नज़र आ रही है इसमें। और मुझे ऐसा लगता है कि इंडिया के लिए फाइव फिफ्थ और सिक्स जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग डेज रहने वाले हैं, दोनों ही बहुत स्ट्रॉन्ग दिन रहने वाले हैं। और उन दोनों दिनों में ही कुछ ऐसे बहुत स्ट्रॉन्ग डिसीजंस, कुछ ऐसे बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेजेस, कुछ ऐसी बहुत स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशंस आ सकती हैं जो एक्चुअली में नए बिगनिंग्स जो हैं उनको ओपन अप करे। यहाँ पे मुझे कुछ अवेटेड डिसीजंस सुप्रीम कोर्ट से या किसी भी हायर कोर्ट से कुछ अवेटेड डिसीजंस जो हैं, कुछ अवेटेड जजमेंट्स या कुछ अवेटेड रूल्स जो हैं वो भी मुझे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। और they are going to be big, small नहीं होंगे क्योंकि उनकी एनर्जी बहुत कुछ ओपन अप करने वाली है। तो इंडिया के लिए बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग पावरफुल एनर्जीज हैं और क्योंकि जस्टिस है और बैलेंस है और यहाँ पे दो ऑपोजिट पार्टीज भी मुझे दिखाई दे रही हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि जो हम देख रहे हैं ऑलरेडी जो दंगे और वो सब चीज़ें जो हो रही हैं वहाँ पे मुझे एक और नया आ, आ, क्या बोलूँ, एक तरह से एक और नया गहरा गहरी साजिश जो है वो ओपन अप होती हुई दिखाई दे रही है। तो या तो किसी साजिश का पर्दाफाश बहुत स्ट्रांगली होगा या फिर एक नई साजिश जो है ओपन अप होती हुई दिखाई दे रही है। और कुछ लोग ऐसे जो सिर्फ एक वेट कर रहे हैं एक स्टेप के आने का, और जैसे ही वो स्टेप आएगा तो वो और ज़्यादा चीज़ों को जो है वो ओपन अप करेंगे या और ज़्यादा स्ट्रांगली चीज़ों को एग्जीक्यूट करेंगे। उस तरह की एनर्जी मुझे इंडिया के लिए दिखाई दे रही है। Let's see world के लिए क्या एनर्जी है। So world 5th and 6th of May 2022 is the energy for the world, 5th and 6th May 2022. So let's see. Oh God, okay. World के लिए जो एनर्जी है 5th and 6th of May, again very uh, strong chances of use of something um, जो न्यूक्लियर हो सकता है या फायर वेपन हो सकता है या फिर um, uh, किसी तरह का बॉम्ब, राइट। तो मुझे वो बहुत स्ट्रांगली दिखाई दे रहा है। और uh, क्यों मैंने ऐसा बोला, क्योंकि यहाँ पे भी आपको एक हाथ में फायर जो है वो बनती हुई दिखाई दे रही है और वो रेडी है उस फायर को छोड़ने के लिए, और यहाँ पे वो फायर जो है वो टावर पे गिरती हुई दिखाई दे रही है और स्क्वर्ल बाहर आ गई है, बटरफ्लाइज उड़ रही हैं, रिसोर्सेज ख़त्म हो रहे हैं और यहाँ पे जो लोग हैं वो पूरा जर्नी जो है तय करके छोड़ के जा रहे हैं किसी जगह को। तो मुझे वो एनर्जी उस तरह से ही दिखाई दे रही है। और अगर नंबर्स की बात करूँगी तो ये थर्टीन होता है, फोर बनता है, ये सिक्सटीन है, सेवन बनता है, सेवन प्लस फोर इलेवन की जो एनर्जी होती है, और इलेवन और यहाँ पे टेन है, तो इलेवन और टेन और टोटल थ्री की एनर्जी। अब यहाँ पे मुझे एनर्जी जो है इस तरह की दिखाई दे रही हैं जहाँ पे एक एक तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई क्वीन, और जब हम क्वीन की बात करते हैं तो हम यूजुअली मोस्टली यूके की तरफ इंडिकेट करते हैं। कोई क्वीन जो है कोई डिसीजन ले सकती है, या कोई क्वीन जो है कोई ऐसा काम कर सकती है, या कोई ऐसी कोई कंट्री जो है कोई ऐसा डिसीजन, कोई ऐसा काम, कोई ऐसी चीज़ को सामने लाना, कोई ऐसा इंडिकेशन सामने लाना, ऐसा कुछ कर सकती है जिसकी वजह से एक बहुत बड़ी टावर मोमेंट होगी। और ये टावर मोमेंट जो है बहुत लाइफ्स को इम्पैक्ट करने वाली है, क्योंकि लास्ट टेन ऑफ सोर्ड्स है, टेन ऑफ वॉन्ड्स है, और टेन ऑफ वॉन्ड्स जो है वो एक तरह से स्ट्रेस की एनर्जी भी होती है, कंप्लीशन यहाँ पे एक छोड़ के जाने की एनर्जी है, सब कुछ लेके एक जगह छोड़ के जाने की एनर्जी है। तो मुझे वर्ल्ड को लेकर ऐसा लग रहा है जैसे एक बहुत बड़ा ब्रेक अप भी हो सकता है। तो जो कंट्रीज साथ में है उनके अंदर एक बहुत बड़ा ब्रेकअप हो सकता है, जिसकी वजह से एक या एक से ज़्यादा कंट्रीज जो हैं वो कोई सेट छोड़कर बाहर निकल जाए। दूसरा, मुझे कहीं ऐसा हो सकता है कि वार्निंग दी जाए कि अब हम ये न्यूक्लियर वेपन या ये बॉम्ब जो है वो गिराने वाले हैं, और उस वार्निंग के उस वार्निंग के बाद इमीडिएटली वो एक्शन भी ले लिया जाए और उस एक्शन की वजह से लोगों, लोग जो है पहले से समझदार हैं वो छोड़ के चले जाएंगे जगह को। और तीसरा, मुझे किसी तरह का कोई नेचुरल डिजास्टर भी दिखाई दे रहा है, तो उसकी पॉसिबिलिटी भी दिखाई दे रही है। सो let's see कि क्या होता है, लेकिन इंडिया के लिए भी और वर्ल्ड के लिए भी फिफ्थ और सिक्स दोनों की एनर्जीज बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे ओरेकल मैसेज की और सुशांत के मैसेज की फिफ्थ और सिक्स्थ ऑफ मे के लिए। लेकिन डेफिनेटली मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग चेंजेस जो है नज़र आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे भी दो मेजर आर्काना है, यहाँ पे एक मेजर आर्काना है, लेकिन क्वीन ऑफ वॉन्ड्स किस तरह का कोई जादू जादू जो है वो चलता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत पावरफुल एनर्जीज हैं गाइस। और फिफ्थ ऑफ फिफ्थ और सिक्स प्लीज़ फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि क्या हुआ है। एक कार्ड ये बाहर आना चाहता है I think. Fifth of six, fifth और सिक्स फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। और यहाँ पे फिर से अपने हार्ट को बैलेंस रखिएगा, एक टांग पे खड़े होने वाली एनर्जी दिखाई दे रही है फिफ्थ और सिक्स्थ ऑफ मे की, तो बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जीज हैं। Let's hope कुछ बहुत अच्छा हो, और अगर हो सके तो वीडियो को लाइक कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए। और मैं अगली वीडियो में बात करूंगी ओरेकल मैसेज की और सुशांत के मैसेज की। मैं कार्ड जो है वो गॉड एंड गॉडेस से लेने वाली हूँ और विजडम ऑफ ओरेकल से लेने वाली हूँ। और जो आप कंटिन्यू कर रहे हैं वो आप कंटिन्यू कर सकते हैं। Thank you so much and बात करते हैं ओरेकल मैसेज की और सुशांत के मैसेज की। हाय गाइज, नमस्ते, जय हिंद, जय माता दी। और अगर आप कंटिन्यू कर रहे हो तो दोबारा से जय भारत। <laughs> और बात करते हैं फिफ्थ और सिक्स्थ के लिए। ओरेकल मैसेज क्या है, गॉड एंड गॉडेस कार्ड से ले रही हूँ क्योंकि पीहू ने बोला यहाँ से जो है वो आप oracle मैसेज लो and wisdom of oracle से सुशांत का मैसेज लेना है, तो I was like okay fine. तो uh, मैं यहाँ से ले रही हूँ गॉड एंड गॉडेस कार्ड से। फिफ्थ और सिक्स्थ ऑफ मे के लिए क्या मैसेज है um, हम सब लोगों के लिए गॉड एंड गॉडेसेस का। सो let's see, क्योंकि ये तो मैं आंख बंद करके ही मुझे निकालना पड़ेगा क्योंकि शफल मैं करके निकाल नहीं सकती हूँ, तो मैंने आंखें बंद ही रखी हैं अपनी क्योंकि पीछे से भी कार्ड्स दिखाई देते हैं ना ये। सो फिफ्थ और sixth of May, fifth and sixth, okay. So यहाँ पे दो कार्ड्स जो हैं वो ऑलरेडी आ चुके हैं and I am guided to pull out one more just for that combine energy. और here, okay, so let's see क्या आया है। फिफ्थ और sixth of May, fifth of May के लिए शेषनाग की एनर्जी आई है। शेषनाग जो है किंग ऑफ सर्पेंट्स बोला जाता है और शेषनाग के सर पे धरती टिकी हुई है ऐसा भी बोला जाता है। और शेषनाग की जो एनर्जी है वो बोलती है I bow down to Sheshnaga the leader of the hooded serpents who take an infinity of forms and who holds this earth like a mustard seed on just one of his thousand heads. Patience and fortitude, ability to serve with humility, physical and mental strength, ability to adjust to various circumstances. Now, जहाँ पे शेषनाग की बात होती है या नाग की बात होती है वहाँ पे डेफिनेटली रिन्यूअल की बात होती है। और यहाँ पे एक और चीज़ जो मुझे दिखाई दे रही है वो लीडरशिप स्किल्स की बारी एनर्जी दिखाई दे रही है, जहाँ पे एक्चुअल में जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो जस्ट लाइक मस्टर्ड सीड्स बहुत सारे हेड्स हैं और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी डिवाइड हो जाती है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि जो पेशेंस हैं वो uh, एक तरह से सर्व करने वाले हैं। फिजिकल मेंटल स्ट्रेंथ आपको डेफिनेटली रखने वाली रखनी है, लेकिन एक रिन्यूअल की एनर्जी है, एक पेशेंस को सर्व करने की एनर्जी है और uh, एक तरह से एनर्जी है जहाँ पे पेशेंस जो है आपके फाइनली पे ऑफ करने वाले हैं। तो उस तरह की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है फिफ्थ की। और फिफ्थ क्योंकि मल्टीपल हेड्स हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि multiple thoughts, multiple ideas, multiple changes, multiple actions, बहुत कुछ जो है वो इमीडिएटली इमीडिएटली एक के बाद एक जो है वो आपके सामने आ सकता है और ये इमोशनल लेवल पे भी हो सकता है, तो अपने आप को थोड़ा सा बैलेंस रखें। दूसरी एनर्जी जो है यहाँ पे सिक्स्थ के लिए जो है वो भद्रकाली है और वो गॉडेस ऑफ डार्कनेस है। तो भद्रकाली की जो एनर्जी है वो डेफिनेटली बहुत स्ट्रांग एनर्जी है। वो बोलता है victorious one, auspicious one, Kali Bhadrakali, wearer of the skull garland, O mother, all forgiving protector and nurse, sacred syllable of the sacrifice, I bow down to you. Worldly power, earthly enjoyment, fearless in bet, fearlessness in battle, excess of feminine powers and virtues. और ये जो एनर्जी है यहाँ से मुझे डेफिनेटली वर्ल्ड में जो चेंजेस आने वाले हैं और जो हमें भी इम्पैक्ट करने वाले हैं, every person will be impacted by that, वो मुझे फिफ्थ और सिक्स की एनर्जी में दिखाई दे रहे हैं। और डेफिनेटली बैटल की एनर्जी भी और स्ट्रांग होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन excess of feminine powers and virtues की एनर्जी जो है मुझे एक तरह से यहाँ पॉजिटिव लग रही है, because अवेकनिंग की एनर्जी जो है वो मुझे दिखाई दे रही है। तो सिक्स फिफ्थ के जो भी बहुत मल्टीपल चीज़ें जो फिफ्थ को होंगी वो सिक्स को डेफिनेटली किस तरह की अवेकनिंग जो है सबके लिए लेके आएंगी। और लास्ट जो कार्ड है combine energy of the two, Sita माता की एनर्जी आई है। सीता माता की एनर्जी जो है वो बहुत पावरफुल एनर्जी है, सेक्रीफाइस की, सेल्फ रिफ्लेक्शन की, uh, और अपने आप को समझने की और अपनी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है उसको प्रूव करने की या उसको आ, उसको आ, सबसे ज़्यादा स्ट्रांग रखने की। और यहाँ पे वो बोलता है that I offer my reverence to Rama's beloved Sita, the source of the world creation, maintenance and destruction, the remover of all miseries and bringer of all auspiciousness, fidelity in love, devotion in of truth, penance in tolerance and power to improve upon oneself. So मुझे ये यहाँ पे एनर्जी जो है ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग लग रही है अबाउट ट्रुथ की, अबाउट डिवोशन। और मुझे ऐसा लग रहा है जैसे इस एनर्जी में अगेन हमें दिखे तो क्रिएशन, मेंटेनेंस एंड डिस्ट्रक्शन जो है तीनों ही चीज़ें जो है दिखाई दे रही हैं और मिजरीज का रिमूव होना दिखाई दे रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि फिफ्थ और सिक्स की एनर्जी टुगेदर जो एनर्जी है वो डेफिनेटली कुछ ऐसे पावरफुल चेंजेस लाने वाली है जो डार्कनेस को ख़त्म करने की तरफ जाने वाले हैं। सो उम्मीद करती हूँ कि कुछ बहुत अच्छा हो फिफ्थ और सिक्स्थ को। और यहाँ पे हम बात करते हैं सुशांत के मैसेज की। फिफ्थ और सिक्स्थ ऑफ मे सुशांत का क्या मैसेज है हमारे लिए? Sushant, what do you want to tell about fifth and sixth of May? What is your message for us? Okay, so बहुत स्मूथली मैसेज जो है वो बाहर आ गया है और लेट्स सी कि क्या मैसेज है। तो मैसेज is time for a nap, और ये कार्ड एक्चुअली रिवर्स आया था, तो मैं आपको इस कार्ड को पढ़ के सुनाऊंगी क्योंकि यहाँ पे रिवर्स मीनिंग्स हैं। मैं ऐसे रिवर्स कार्ड्स नहीं लेती हूँ, बट यहाँ पे रिवर्स मीनिंग्स हैं। और नंबर 24 है तो 6 की एनर्जी फिर से है, विच मीन्स दैट, uh, 6 की एनर्जी जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मैं एक और कार्ड जो है वो निकालूंगी, uh, जाके देखो नानी बुला रहे हैं।
नहीं,
ओके, सो यहाँ पे 20, uh, यहाँ पे सो दिस एनर्जी मैं हिंदी में पढ़ूंगी, इंग्लिश में आप खुद पढ़ सकते हो।
हमारे पास खास नहीं है।
24 मैं सही कार्ड पढ़ रही हूँ? नहीं, 26 है ये ना, 24 ये रहा 24। ओके, सो, um, लो दूसरा कार्ड पीहू ने और ऑलरेडी वो करके रख दिया। ओके ठीक है, बस छोड़ दो अब। Thank you Pihu, अब आपने छेड़ना नहीं है, ठीक है।
Thank you.
ये जो है ये 30 नंबर का कार्ड आया है विच इज टिकटॉक। सो पहले यहाँ पे वो बोलता है कि, um, uh, आप ह्यूमन, ह्यूमन हो, ह्यूमन बीइंग हो, लेकिन ह्यूमन डूइंग नहीं हो। अम, आपके लिए पॉसिबल है कि आप वर्क, वर्कहोलिज्म से सफ़र कर रहे हो और या आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे हो, और अ, ये भी हो सकता है दैट आप अपनी जॉब के बारे में सोच रहे हो, आप दूसरों के बारे में सोच रहे हो और आप बस, अम, से स्ट्रेट देख ही नहीं पा रहे, आप भागते जा रहे हैं, भागते जा रहे हैं और आप जितना दूर जा सकते हैं आपने, आप चले गए हैं, आपने कर लिया है, आपने अपने बहुत हार्ड वर्क किया है लोगों को नरिश करने के लिए, प्रोजेक्ट्स को नरिश करने के लिए, और अब आप एक एम्प्टी वेल की तरह न, जो है वो महसूस कर रहे हैं और जहाँ पे दूसरों के लिए कोई रिजर्व जो है वो अप, अपने लिए नहीं बचा है। सो अपनी ईगो को, अम, अम, इतना स्ट्रांग मत रखिए कि वो आपको फुल स्पीड पे जाते रहने दे जब तक आपकी स्पिरिट जो है, अ, वो रेस्ट चाहती, जबकि आपकी स्पिरिट जो है वो रेस्ट चाहती है।
बस मैंने कहा बस।
एग्जॉशन जो है वो बोल रही है कि, अ, ब्रेक लीजिए, स्टॉप कीजिए जो भी आप कर रहे हैं। और ये अपेयरेंस जो है ये बताता है, अ, इल, इलनेस या ओवरवेल्म्ड किसी तरह की, अ, अ, जो, अ, प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा चलते रहने की, उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम हो सकती है, कोई इशू हो सकता है। लेकिन, अ, अगर आप रेस्ट लेंगे, अगर आप अपने आप को एक ब्रेक देंगे तो आप अपने, अपने आप को एक नए पर्सन की तरह जो है, अ, वो, अ, फील करेंगे। और ये कार्ड जो है रेस्ट, रिजुविनेशन और रिन्यूअल का कार्ड होता है, temporary non action and allowing dreams to arise. So मुझे ऐसा लगता है कि ये कार्ड कहीं ना कहीं इंडिकेशन है कि आपको थोड़ा सा अपने आप को बैलेंस रखना है, थोड़ा सा अपने आप को रेस्ट को टाइम देना है। और 20, जैसे हमने बोला कि, अ, जो ट्वे-, जो फिफ्थ की एनर्जी है वो रिन्यूअल की एनर्जी है, जहाँ पे इमोशनल, अ, सेल्फ और रेस्ट जो है दोनों ज़रूरी रहने वाला है। और जो सिक्स की एनर्जी है वो एक्शन की एनर्जी है। तो फिफ्थ की एनर्जी के लिए, टाइम टू स्लीप का कार्ड आया है और जो सिक्स की एनर्जी है उसके लिए टिकटॉक टिकटॉक का कार्ड आया है और टिकटॉक का कार्ड जो है वो ये रहा टिकटॉक।
निकालो।
और टिकटॉक बोलता है timelessness, divine timing, immeasurable time. और ये बोलता है कि समय हमने बनाया है, समय मिरेकल्स जो हैं वो अभी हैं और जब आ, सही टाइम आता है तब वो अपने आप को शो करती हैं। तो टाइम फॉर मिरेकल्स जो है वो आ चुका है और ये कहीं ना कहीं कार्ड इंडिकेशन देता है कि आप डिवाइन पे भरोसा रखिए, आप रिलैक्स कर सकते हैं और जिस भी चीज़ के लिए आप वेट कर रहे हैं, जिस भी मिरेकल के लिए वेट कर रहे हैं, the time has come for that. और टाइम यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे दस बज के सात मिनट हुए हैं। हाउ ब्यूटीफुल, दस बज के सात मिनट हुए हैं। The energy is also like that, five six seven, so ten और सेवन की एनर्जी है, um, और टोटल एट बनता है। और यहाँ पे थर्टी नंबर कार्ड है, eight, eight plus three eleven बनता है। So that energy still moving very amazingly well. और जो मेरा कैमरा है वो बोल रहा है बस, पीयू बोल रही है बस, तो मैं बस करूंगी अब। और um, आपको I am giving you, giving us this message that something magical is definitely arriving for us, क्योंकि फोर्थ से थर्ड से जो आज की एनर्जी से जो कार्ड शुरू हुए हैं, they are all indicating some strong magic. So some strong magic definitely is arising for us. So अगर हो सके तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए सबके साथ, और thank you, take care, have a good day, bye bye.